अभी तक नहीं आई। ये मौसम भी बस और ख़राब हो रहा है। बादल तो ऐसे गिरे जैसे कभी भी बारिश शुरू हो सकती है। पता नहीं कहाँ रह गई ये लड़की। फ़ोन करके देखती हूँ।
The number you are calling is not responding at this moment. Please try again later.
Phone भी नहीं उठा रही है। हे भगवान। बारिश शुरू हो गई, वो कैसे आएगी? छाता भी नहीं लेके गई है। पता नहीं सिमी अभी तक कहाँ रह गई। तुम सुन रहे हो राकेश?
हाँ क्या कह रही थी तुम?
मैं ये कह रही हूँ कि सिमी अभी तक घर नहीं आई।
अरे परेशान मत हो, वो बड़ी हो गई है, संभाल लेगी खुद को। तुम हमेशा ऐसी ही चिंता करती रहती हो।
राकेश, मैं माँ हूँ, चिंता नहीं करूँगी तो कौन करेगा? कितनी देर हो गई है, सड़कों पर भीड़ होगी, ऊपर से बारिश होने वाली है और तुम्हें कोई चिंता ही नहीं है।
अरे उसे कुछ नहीं होगा, ये तो हर बार का ड्रामा है तुम्हारा। रास्ते में होगी, आती ही होगी। हाँ मल्होत्रा जी, अच्छा मैं ये कह रहा था कि कल जो मीटिंग है हमारी वो कितने बजे की शेड्यूल की गई है?
तुम्हें कोई फिक्र है भी या नहीं?
फ़ोन भी नहीं उठा रही है।
शायद फ़ोन साइलेंट पर होगा, ऑफ़िस का काम होगा। तुम भी ना, हर छोटी बात पर इतना घबरा जाती हो।
छोटी बात, बाहर देखो, मौसम कैसा बिगड़ रहा है। क्या तुम्हें जरा भी चिंता नहीं होती?
देखो सुनीता, मैंने कहा ना वो ठीक होगी। हर बार ऐसे परेशान होके कुछ नहीं होगा। थोड़ा धीरज रखो।
तुम कभी नहीं समझोगे एक माँ का दिल क्या होता है।
मम्मी। अरे नाराज़ हो गई मम्मी मेरी।
अब आई हो, कितनी बार फ़ोन किया तुम्हें, इतनी देर कैसे लगा दी और बारिश में भीगी हुई आ रही हो कि वो जरा सा भी समझ में नहीं आता क्या?
नशे में हो। मम्मी सॉरी, मैं बस थोड़ी देर हो गई, ट्रैफ़िक बहुत था और अचानक बारिश भी शुरू हो गई, छाता भी तो नहीं था मेरे पास।
जब तुम्हें पता था कि बारिश हो सकती है थोड़ा ऑफ़िस से जल्दी नहीं निकल सकती? और कितनी बार फ़ोन किया तुम्हें, एक बार फ़ोन नहीं उठाना होता तुम्हें?
माँ, मेरा फ़ोन बैग में था और बारिश में इतना जल्दी जल्दी हो रहा था कि कॉल उठाना नहीं हुआ। माफ कर दो ना, मैं ठीक हूँ देखो।
पता भी है बाकी लोग कितने परेशान होते हैं। सिमी, हर बार तुम्हारी ये लापरवाही नहीं चलेगी। ठीक हूँ कह देना काफ़ी नहीं है सिमी। क्या तुम्हें अंदाज़ा भी है कि कितनी घबरा गई थी मैं? इतनी बारिश हो रही है और तुम बिना खबर दिए आ रही हो। अगर लेट हो रहा है, कहीं फंसी हुई हो, रुकी हुई हो, फ़ोन किस लिए दिया गया है तुम्हें? एक बार फ़ोन करके बता नहीं सकती? तुम हमेशा अपनी मनमर्जी करती हो, कभी मेरे बारे में भी सोचा है?
माँ, मुझे सच में समझ में आ गया है कि गलती मेरी है। लो देखो, कान भी पकड़ लिए। चलो मूर्ति करो अपना भी। और शुक्र मानो उस विकी का जो रास्ते में मिल गया, उसने मुझे ड्रॉप कर दिया यहाँ, नहीं तो अब भी नहीं आती, वही फंसी रहती बारिश में।
तुम विकी के साथ आई हो? उसने ड्रॉप किया तुम्हें यहाँ?
ओहो माँ, अब उसको लेके शुरू मत हो जाना प्लीज़।
चल ठीक है ठीक है, जा अपने कपड़े बदल के पहले, भीगी हुई है, तबीयत खराब हो जाएगी, मैं चाय बनाती हूँ।
Thank you mummy, you are the best mom ever in the world.
चल ठीक है ठीक है, ड्रामे बाज कहीं के, जा कपड़े बदल के अपने। राकेश सुनो ना, मुझे सिमी के बारे में तुमसे बात करनी है।
राकेश।
नीता, सो जाओ तुम, कल सुबह बात करेंगे। वैसे भी मैं दिन भर काम करके थक गया हूँ। प्लीज़ आराम से कल सुबह बैठ के बात करेंगे, ठीक है?
राकेश, सुनो ना, मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा है। ये सिमी और वो लड़का कौन है विकी जिससे वो इतनी सारी बातें करती है?
अरे नीता, फिर वही बात। सिमी अब बच्ची नहीं है, बड़ी हो गई है। उसे अपने दोस्तों के साथ रहना पसंद है। तुम क्यों इतनी परेशान हो रही हो?
नहीं, ये सिर्फ दोस्ती नहीं है। मैंने उसे कई बार उस लड़की के साथ देखा है। हर बार जब उससे बात होती है वो छुप छुप के बात करती है। ये सब मुझे ठीक नहीं लग रहा है राकेश।
नीता, तुम बेवजह शक कर रही हो। सिमी हमारी बेटी है, उसे समझ है, वो कोई गलत काम नहीं करेगी। हमें उस पर भरोसा करना चाहिए।
तुम ऐसे कैसे कह सकते हो? आजकल के बच्चे पता भी नहीं चलता कि किस रास्ते पे चले जाते हैं। और वो लड़का विकी, वो तो मुझे शक्ल से एकदम बेईमान और शैतान लगता है। तुमने देखा है उसे? सिमी का विकी से बात करना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है राकेश।
हर किसी को जानना ज़रूरी नहीं है नीता। हमें सिमी से बात करनी चाहिए, लेकिन इस इस तरह शक से नहीं। अगर हम उस पर भरोसा नहीं करेंगे तो वो हमसे दूर चली जाएगी।
तो क्या मैं कुछ भी नहीं कहूँ? हर बार जब वो बाहर जाती है मेरे मन में एक अजीब सा डर बैठा रहता है। वो लड़का कौन है, कहाँ रहता है, ये सब हमें पता होना चाहिए राकेश। ये हमारी जिम्मेदारी है।
हमारी जिम्मेदारी है, लेकिन शक और गुस्से से नहीं, प्यार और विश्वास से बात करनी चाहिए उससे। पर तुम ऐसे ही इस तरह शक करती रहोगी तो वो हमें कुछ भी नहीं बताएगी।
तो फिर क्या करूं? आंखें बंद कर लो अपनी और सोचो कि सब ठीक चल रहा है।
नहीं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, लेकिन हमें उसे खुलकर बात करनी चाहिए। उसे ये एहसास होना चाहिए कि हम उसके लिए परेशान हैं, लेकिन उस पर भरोसा भी करते हैं उतना। हम अगर हम प्यार से उससे पूछेंगे तो वो खुद सब कुछ बताएगी।
तुम्हारा डर समझ रहा हूँ, लेकिन याद रखो, सिमी हमारी बेटी है। हमने उसे अच्छे संस्कार दिए हैं। उसे समझ है कि क्या सही है और क्या गलत। अच्छा वो सब छोड़ो, आज तुम्हारे डॉक्टर से अपॉइंटमेंट है ना? कितने बजे जा रही हो?
दो बजे की है।
मैं भी चलूँ तुम्हारे साथ या कुछ चली जाओगी?
नहीं नहीं, मैं चली जाऊँगी।
अरे ओ मैडम, सिग्नल दिख नहीं रहा है क्या?
नमस्ते नीता जी, कैसे हो आप?
नमस्ते डॉक्टर साहब, मैं ठीक नहीं हूँ। कुछ समय से बहुत परेशान हूँ।
परेशान? क्यों, क्या हुआ?
डॉक्टर साहब, पिछले कुछ महीनों से मैं एक अजीब सी घबराहट महसूस कर रही हूँ। मन में हमेशा किसी अनजान सा डर लगा रहता है। मुझे ऐसा लगता है कि कुछ बुरा होने वाला है, खासकर मेरे पति और बेटी के साथ।
ये कब से हो रहा है आपको इससे, और इसके पीछे कोई कारण नजर आता है आपको?
मुझे ठीक से तो याद नहीं है, लेकिन पिछले कुछ समय से ये बढ़ता ही जा रहा है। मैं जब रात को सोती हूँ तो आधी रात में अचानक उठ जाती हूँ और फिर नींद नहीं लगती। मेरा दिल जो है तेज़ से धड़कने लगता है और मन में ऐसा डर लगा रहता है कि मेरे पति या बेटी का कुछ हो ना जाए।
ये प्रॉब्लम आपको दिन में भी होता है?
दिन में भी कई बार ऐसा लगता है। जब मेरे पति ऑफ़िस जाते हैं या मेरी बेटी ऑफ़िस जाती है, तो मैं उस वक़्त उनके बारे में ही सोचती रहती हूँ हर वक़्त। और अगर उनको आने में ज़रा-सी भी देर हो जाती है ना, तो पता नहीं उम, इतना अ, अजीब-सा घुटन महसूस होती है कि मैं आपको बता नहीं पाऊँगी।
तो ये आपकी जो रूटीन लाइफ है उसको अफेक्ट कर रहा है?
जी, बहुत असर हो रहा है। मैं ठीक से काम नहीं कर पाती हूँ। हर समय मन में भारी और बेचैनी-सी महसूस होती है। कभी-कभी किसी चीज़ में दिल नहीं लगता है, कभी-कभी समझ में भी नहीं आता कि करना क्या और कर क्या रहे हैं। अभी देखो, आपके वहाँ आ रही थी, ट्रैफिक सिग्नल था, मैंने देखा ही नहीं। पता नहीं किस सोच में थी, एक्सीडेंट होते-होते बच गया। और आपकी क्लिनिक की बिल्डिंग में पार्क करना था, मैं 2 बिल्डिंग आगे जाके वापस आई हूँ। मुझे पता ही नहीं रहा कि यहाँ उनसे टर्न लेना है। मतलब करना कुछ होता है, पता नहीं दिमाग कहाँ रहता है। घर में भी आजकल ये बहुत बार हो रहा है, कभी-कभी दूध उबल जाता है, कभी-कभी सब्ज़ी जल जाती है। पता नहीं एक वो क्या कहते हैं उसको अ, एक घुटन सी महसूस हो रही है और उसकी वजह भी नहीं पता चल रही है मुझे।
आपकी नींद अच्छी हो रही है क्या वो भी डिस्टर्ब्ड है?
सो तो जाती हूँ डॉक्टर साहब, लेकिन एक बार नींद खुल जाती है ना, तो फिर नींद नहीं लगती है।
एकदम दिमाग एकदम ब्लैंक हो जाता है कंप्लीटली। ऐसा भी नहीं है कि कु- कुछ टेंशन चल रहा हो जिसको सोच के परेशान हो रही हूँ। सब कुछ ठीक चल रहा है। फिर भी पता नहीं ऐसे क्यों हो रहा मेरे साथ।
घबराइए नहीं, सब ठीक हो जाएगा। अ, आपके जो ब्लड रिपोर्ट्स हैं वो दो दिन में आ जाएंगे, तो आप अ, दो दिन के बाद आइएगा, तो ये जो आपकी अभी जो परेशानी है इसको भी हम लोग कंसिडर करके आपका जो है मेडिसिन मैं प्रिस्क्राइब करूँगा, ठीक है? और संभल के जाइएगा, आराम से ड्राइव कीजिए और अ, दो दिन के बाद अपना रिपोर्ट्स लेके आइएगा, फिर आगे का ट्रीटमेंट हम प्लान करेंगे, ठीक है? और संभल के जाइएगा, आराम से ड्राइव कीजिए और अ, दो दिन के बाद अपना रिपोर्ट्स लेके आइएगा, फिर आगे का ट्रीटमेंट हम प्लान करेंगे, ठीक है?